नमस्कार, स्वागत है आप सबका studyiq ias के इस प्लेटफॉर्म पे। मेरा नाम है Vasu Katara and today I am going to teach you the concept of near and rear, जो मेरे हिसाब से one of the most difficult concepts में से है इकोनॉमिक्स के, जो कि UPSC जीएस पेपर 3 में हर साल पूछा जाता है। आ, कई मौकों पे आपको क्वेश्चंस देखने मिले हैं एक्सचेंज रेट से जुड़े हुए, और मतलब चांसेस हमेशा ही रहते हैं, हर साल ही रहते हैं, क्वेश्चन बनेगा। आप मेरे Telegram group Vasu Katara study IQ पे मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हैं and you can ask your doubts. Vasu dot Katara मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है, UPSC Preparation से जुड़े हुए कोई भी। हमारी मोबाइल ऐप studyiq की एंड्रॉइड और आईओएस दोनों प्लेटफॉर्म पे फिलहाल अवेलेबल है। पहले कहानी सुनिए। Now if I want to जज whether Sachin Tendulkar और any cricketer is a good cricketer और नॉट, अगर मैं ये देखना चाहता हूं कि कोई भी क्रिकेटर अच्छा क्रिकेटर है भी या नहीं है, उसको देखने के लिए मैं क्या करूंगा? मैं उनकी बैटिंग परफॉर्मेंस देखूंगा ऑब्वियसली। मैं ये देखूंगा उन्होंने पिछले कुछ सालों में कैसी बैटिंग करी है, कैसी उनकी परफॉर्मेंस रही है, यस और नो, हाँ या ना, यही तो करूंगा और क्या करूंगा। अब जब मैं इनकी बैटिंग परफॉर्मेंस देख रहा हूं, पहले मैच में इन्होंने मान लीजिए 10 रन बनाए, बहुत कम स्कोर था, अच्छा स्कोर नहीं था। दूसरे मैच में बनाए 56, ठीक है, होप्स बढ़ने लगी कि अच्छा खेल सकते हैं। तीसरे मैच में बनाए सिर्फ 8 रन, अरे ये कैसे खिलाड़ी हैं जो सिर्फ 8 रन बना रहे हैं, तो हमें थोड़ी शंका होगी। नेक्स्ट मैच में हमारे डाउट्स ब्रेक करते हुए अगर इन्होंने स्कोर कर लिया 126, तो हम कहेंगे यार वास्तव में बहुत अच्छा खिलाड़ी है। मतलब सिर्फ एक मैच का स्कोर देखना और उसके बेसिस पर एनालाइज करना हमें सही जानकारी नहीं देता। ये तो क्रिकेट के हिसाब से था। तो मैं क्या कर सकता हूं, मैं इन चारों मैचों का स्कोर एक एवरेज के तौर पे एक्सप्रेस कर सकता हूं कि 10 प्लस 56 हो गया 66, प्लस, प्लस 8 जोड़ दो उसके अंदर तो 74 प्लस 126 200। चार मैचों में 200 रन बनाए, एवरेज आई 50 रन की, जो कि ठीक है, अच्छी एवरेज है। तो मैं कह सकता हूं कि हाँ, ये एक अच्छे खिलाड़ी हैं। ऐसे किसी भी क्रिकेटर के बारे में अगर मैं जानकारी इकट्ठी करता हूं और उस बेसिस पर मैं आपको बताता हूं कि उनका एवरेज स्कोर क्या था, तो ऑब्वियसली आपको सही जानकारी मिल सकेगी, rather than looking at just one match से स्कोर। एक मैच के स्कोर को देखने से अच्छा है आप एवरेज निकालो। अब ऐसा ही करेंसी के अंदर होता है। अब मान लीजिए एक डॉलर फिलहाल 83 रुपीस का है, पिछले एक साल के अंदर इसमें 5% चेंज आया है, जहां पर डॉलर 5% स्ट्रांग हो गया। तो मैं क्या ये बोलूंगा कि हमारी रुपए की करेंसी वीक हो रही है? देखिए, ये बात तो आपको समझनी होगी कि इंटरनेशनल ट्रेड में इंडिया ज्यादातर डॉलर में ही व्यापार करता है, बट सिर्फ डॉलर पे ही निर्भर नहीं है। हम यूरोप में ट्रेड भी करते हैं, हम ब्रिटिश पाउंड में ट्रेड भी करते हैं, ब्रिटिश पाउंड हो गया, हम चाइना के युआन में भी चेंज ट्रेड करते हैं, हम जापान के येन में भी ट्रेड करते हैं। मतलब हम अलग-अलग देशों की करेंसी के अंदर व्यापार करते हैं, सिर्फ एक देश की करेंसी के ऊपर निर्भर नहीं है। ऐसी सऊदी अरेबिया की करेंसी रियाल, यूएई की दिरहम, अलग-अलग करेंसीज के साथ हम ट्रेड करते हैं, राइट।
और सिर्फ एक करेंसी के बेसिस पे देखना कि देखो रुपया कमजोर हुआ, डॉलर मजबूत हुआ, रुपया तो कमजोर हो रहा है, ये कहना एक जनरलाइज स्टेटमेंट है। इसीलिए हमें एक्सचेंज रेट फाइंड करना जरूरी है अलग अलग करेंसीज के मुकाबले में। जो हमारा है एक्सचेंज रेट क्या होता है, it is the price of one currency in terms of the other currency. एक डॉलर के बदले कितने रुपए मिलेंगे एक करेंसी में, दूसरे करेंसी की वैल्यू जब आप एनालाइज कर रहे हो उसे आप एक्सचेंज रेट कहते हैं। और एक्सचेंज रेट से पता चलता है कि वास्तव में एक करेंसी की कितनी डिमांड है दूसरे करेंसी में। एक टाइम था जब एक डॉलर की कीमत होती थी साठ रुपए, आज 85 के आसपास आ गई है, 83 85 रहती है ना। तब से लेकर अब तक रुपया डेप्रिशिएट हुआ है, इसको डेप्रिसिएशन कहते हैं। और ये मैंने प्रीवियस लेक्चर में बताया हुआ है सर, वो प्रीवियस लेक्चर मिलेंगे कहां पे? यूट्यूब पे। जब आप studyiq की इंडियानॉमिक्स सीरीज में जाते हो, Indian Economy को जोड़ दो तो इंडियानॉमिक्स बनता है ना। जीएस पेपर थ्री की मेरी सीरीज है जिसमें Ramesh Singh, Nitin Singhania, NCERT, Tamil Nadu state board and current affairs, पूरी इकोनॉमिक्स की कवरेज कराई जा रही है। आंसर राइटिंग प्रैक्टिस भी मैं करवाना चाहता हूं आपसे, बट आप लोगों को उसके लिए हमारे P2I बैच में 2024 के, 2025 के या 2026 के बैच में एडमिशन लेना होगा। और जब भी एडमिशन लें, मेरी गाइडेंस के लिए Vasu live admission discount code use करना होगा, जिसके बारे में आगे चलते हुए हम बात भी करेंगे। तो बस मुद्दे की बात है कि एक करेंसी की वैल्यू दूसरे करेंसी में, जिससे पता चलता है कि एक करेंसी की डिमांड कितनी है। पिछले कुछ सालों में डॉलर की डिमांड बढ़ी है रुपए के मुकाबले, इसलिए डॉलर स्ट्रांग हुआ है। तो पहले एक डॉलर में सिर्फ साठ रुपए मिल पाते थे, आज 85 रुपीस मिल पाते हैं। तो मतलब अगर कोई पर्सन जिसके पास डॉलर है वो पहले डॉलर लेकर आता था, वो सिर्फ साठ रुपए प्राप्त कर पाता था, वो 85 रुपीस प्राप्त कर पाएगा पहले से ज्यादा। इसलिए मैं कह रहा हूं डॉलर स्ट्रांग हुआ है। पर क्या सिर्फ डॉलर स्ट्रांग हुआ है रुपए के मुकाबले? हो सकता है डॉलर स्ट्रांग हुआ है, हो सकता है पाउंड वीक हुआ है, हो सकता है यूरो स्ट्रांग हुआ है, हो सकता है जापानीज येन वीक हुआ है। तो मैं सिर्फ एक करेंसी के बेसिस पे कह दूं कि देखो हमारी करेंसी की वैल्यू कम होती जा रही है, तो वो तो कहीं से जायज नहीं होगा ना, ऑफ कोर्स नहीं होगा ना। तो इसीलिए जब मैं अलग अलग करेंसीज की वैल्यू लेकर एवरेज निकालता हूं, फिर बताता हूं, तब आपको सटीक तौर पे पता चल पाएगा कि वास्तव में हमारे रुपए की बाकी करेंसीज के मुकाबले वैल्यू बढ़ी या घटी। ये आप देखते हैं एक्सचेंज रेट्स को कंपेयर करने की प्रोसेस के अंदर, राइट। एक एग्जांपल आपके लिए लिखा हुआ है मैंने यहाँ पे, if the US dollar is stronger than rupee implying the value of dollar is higher with respect to rupee, then it shows that the demand for dollars by those holding rupees is more than the demand for rupees. कि अगर जैसे साठ रुपए प्रति डॉलर से 85 रुपीस प्रति डॉलर रेट हो गया, मतलब डॉलर की डिमांड बढ़ी रुपए के मुकाबले, इसलिए डॉलर ज्यादा स्ट्रांग हुआ। और जब जब डॉलर स्ट्रांग होता है तब तक वो रुपए के साथ डेप्रिशिएट करता है, रुपए की वैल्यू कम होती है, मतलब एक डॉलर में ज्यादा रुपया ले पाते हो। मैंने डेप्रिसिएशन, एप्रिसिएशन, डिवैल्यूएशन, रिवैल्यूएशन पिछले लेक्चर्स में कराया हुआ है, देख लीजिएगा, छोड़िएगा मत, बस मैं ये कह रहा हूं आपको।
आज जो है हम एक्सचेंज रेट थोड़ी ना पढ़ रहे हैं, हम एक्सचेंज रेट के आगे चलने वाला कॉन्सेप्ट जिसका नाम है Reer और Neer वो पढ़ रहे हैं। पर इनको समझाने के लिए सबसे पहले मैं आपको समझाऊंगा व्हाट इज NER, फिर मैं समझाऊंगा व्हाट इज RER, फिर हम बात करेंगे NEER एंड REER के बारे में। NER क्या है? नॉमिनल एक्सचेंज रेट। नॉमिनल मतलब यथास्थिति, आज की स्थिति, अभी की स्थिति के हिसाब से जो एक्सचेंज रेट है उसे आप कहते हैं नॉमिनल एक्सचेंज रेट। इसमें अभी इफेक्टिव एक्सचेंज रेट भी हम देखते हैं क्या होता है, बट सिंपल सा कॉन्सेप्ट होता है NER का, जिसे हम कहते हैं nominal exchange rate. Nominal exchange rate का मतलब है कि आपकी करेंसी की जो वैल्यू है बाकी करेंसीज के मुकाबले क्या वैल्यू रखती है, ये नॉमिनल एक्सचेंज रेट में आ गया। मतलब basically whenever you start studying this topic आपको सबसे पहले यहीं से शुरुआत करनी होती है नॉमिनल एक्सचेंज रेट के बारे में जानकर, फिर आप Neer और Reer के बारे में ज्यादा गहराई से उतर पाते हो। तो नॉमिनल एक्सचेंज रेट के अंदर एक डॉलर की जो आज कीमत है रुपए के मुकाबले, मान लीजिए 85 रुपीस है, ये हो गई इसकी नॉमिनल एक्सचेंज रेट वैल्यू। अब रियल एक्सचेंज रेट क्या होता है? रियल एक्सचेंज रेट का मतलब है कि दो देशों में महंगाई का लेवल अलग-अलग होता है, ये आप मानते हैं। इंडिया में आप चालीस हजार रुपए के मंथली इनकम के अंदर पूरे महीने का गुजारा कर सकते हो, राइट। इतनी महंगाई नहीं है जितना यूएस या यूरोप के अंदर है। यूएस या यूरोप में अगर आपकी साठ हजार डॉलर की साल की सैलरी है, मतलब महीने की लगभग पांच हजार डॉलर सैलरी है, पांच हजार डॉलर अगर रुपए के टर्म में देखोगे तो चार लाख रुपए होता है, चार लाख रुपए महीना चला सकते हो। इंडिया के अंदर खर्चा बहुत आराम से चला सकते हो। बट यूएस के अंदर ना पांच हजार डॉलर कुछ नहीं होता। मतलब अगर आपकी पांच हजार डॉलर की सैलरी है तो हो सकता है किराया है आपका डेढ़ दो हजार डॉलर हो, गाड़ी का खर्चा, ट्रांसपोर्टेशन, खाना पीना, सेविंग्स नहीं हो पाती। क्यों? क्योंकि दोनों देश के अंदर इन्फ्लेशन का लेवल, महंगाई का स्तर अलग अलग है। ये बात तो समझ आएगी। नॉमिनल एक्सचेंज रेट उस महंगाई के स्तर को कंपेयर नहीं करता दो कंट्रीज में, राइट। रियल एक्सचेंज रेट, नाम से क्या समझ आ रहा है? रियल। रियल मतलब आपके पहले कोई आंखों पर चश्मा चढ़ा था, वो चश्मा हट गया, राइट। इसको आप रियल एक्सचेंज रेट के तौर पे मान सकते हो। नॉमिनल में वो चश्मा अभी भी चढ़ा हुआ है, रियल में वो चश्मा हट गया। नॉमिनल एक्सचेंज रेट में आप महंगाई का इंपैक्ट इंक्लूडेड देख रहे हो, तो वो आपको ऑब्वियसली महंगाई सही तो जानकारी देगी नहीं। Inflation if it is already included, तो एक्चुअली क्या सिचुएशन है करेंसी की वो तो आपको नहीं पता चल पाएगा। उसके लिए आपको रियल वैल्यू देखनी पड़ेगी, रियल एक्सचेंज रेट देखने मिलेगा, देखना पड़ेगा। रियल एक्सचेंज रेट के माध्यम से आपको पता चल पाएगा कि कितना इंपैक्ट इन्फ्लेशन का रहा है। जब आप बेस रेट, मतलब बेसिकली आप ये देखोगे कि महंगाई पहले से लेकर अब तक बढ़ गई, पहले के प्राइसेस पर आज का क्या वैल्यूएशन है करेंसी का, डॉलर रुपए में क्या वैल्यू रखती है, यूरो रुपए में क्या वैल्यू रखता है।
आपने बस महंगाई का इंपैक्ट हटा दिया, रियल फिगर में महंगाई का इंपैक्ट हट चुका होता है, ताकि एक्चुअली क्या है, रियल सिचुएशन क्या है, आपको ये पता लग सके। इसीलिए आप रियल एक्सचेंज रेट देखते हैं। ठीक है, दोनों का डिफरेंस समझ गए, नॉमिनल और रियल एक्सचेंज रेट का। अब अभी रियल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट और नॉमिनल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट भी मैं थोड़ा और गहराई में जाके समझाने वाला हूं, बट आई थिंक इतना फर्क आप समझ गए होंगे रियल और नॉमिनल का। नॉमिनल एक्सचेंज रेट वही एक करेंसी, करेंसी वन की वैल्यू करेंसी टू के मुकाबले क्या है, डॉलर रुपए, यूरो रुपया, पाउंड रुपया, करेंसी की वैल्यू क्या है वो आपको बता रही है। नॉट जस्ट दैट, आपको ये भी पता चल रहा है कि दोनों करेंसीज की वैल्यू में नॉमिनल के अंदर inflation already was included and is included. Real के अंदर आप इन्फ्लेशन, महंगाई, इन्फ्लेशन क्या होता है जी, महंगाई, दो देशों में महंगाई का जो स्तर है, अलग अलग लेवल ऑफ इन्फ्लेशन है, वो अलग करके देख रहे हो। जैसे एक और एग्जांपल देता हूं, अगर आप नॉमिनल जीडीपी देखोगे, मतलब हमारे देश की जीडीपी साल भर में कितनी इनकम हुई है, हम कितना पैसा कमा पा रहे हैं, कितना प्रोडक्शन कर पा रहे हैं गुड्स एंड सर्विसेज को बेचकर, फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज को बेचकर, मतलब अलग अलग चीजें जो फैक्ट्रियों से बन के निकलती है, जो डॉक्टर, लॉयर, टीचर जैसे लोग सर्विस प्रोवाइड करके कमाते हैं पैसा ना साल भर में, उनसे कितना पैसा कमाया जा रहा है। हम आज पांचवी सबसे बड़ी दुनिया की अर्थव्यवस्था बन गए हैं नॉमिनल जीडीपी के टर्म्स में। बट एक और टर्मिनोलॉजी होती है पीपीपी। ये पीपीपी क्या है सर, कोई गाना गा रहे हो क्या? PPP, no no, PPP is a economic terminology, इसका नाम है purchasing power parity. Purchasing power parity. मान लीजिए मैं इंडिया में एक मैकडोनल्ड में जाता हूं, इंडियन मैकडोनल्ड है, और यूएस के एक मैकडोनल्ड में जाता हूं। इंडिया के मैकडोनल्ड में मैंने वही सेम बर्गर ऑर्डर किया जो मैंने यूएस के मैकडोनल्ड में ऑर्डर किया था, मैकवेजी। यूएस के मैकडोनल्ड के अंदर वो मुझे दो डॉलर का पड़ा और इंडिया के मैकडोनल्ड में मुझे वो एट्टी रुपीज का पड़ा, राइट। आज के हिसाब से एक डॉलर एट्टी रुपीज का है, मतलब मुझे इंडिया में टेक्निकली वो एक डॉलर का पड़ा, जो यूएस में दो डॉलर का है। यूएस में मुझे मतलब एक सौ साठ रुपए देने पड़ेंगे उसे खरीदने के लिए, तो मैं तो उतने में दो बर्गर खरीद लूंगा इंडिया में। अमेरिका में जितने रुपए में एक बर्गर आता है, जितने डॉलर में एक बर्गर आता है, उतने में इंडिया में दो खरीद सकता हूं। मतलब दोनों देशों में परचेजिंग पावर, खरीदने की क्षमता, क्रय क्षमता अलग है। वहां पर थोड़ी ज्यादा महंगाई है, इंडिया में थोड़ी कम महंगाई है, राइट। तो दोनों देशों का परचेजिंग पावर का लेवल अलग अलग है, ये बात ध्यान रखिएगा। अच्छा, अब जब दोनों देशों का परचेजिंग पावर का लेवल अलग अलग है, वहां पे थोड़ी चीजें ज्यादा महंगी है, डेवलप्ड कंट्री है, ऑब्वियसली चीजें महंगी होंगी, डेवलपमेंट ज्यादा हो चुका है, लोगों के खर्चने की क्षमता ज्यादा है, लोगों की मंथली इनकम ज्यादा है, इस वजह से लोगों के मंथली एक्सपेंडिचर भी ज्यादा होते हैं। और ये सिर्फ मैंने एक बर्गर का एग्जांपल लिया, टेक्निकली रियलिटी में आप बास्केट ऑफ कमोडिटीज देखते हो, आप क्या देखते हो?
बास्केट ऑफ कमोडिटीज। आप एक कमोडिटी की वैल्यू नहीं देखते, आप अलग-अलग कई सारी कमोडिटीज की वैल्यू देखते हो। You look at the basket of commodities. Basket of commodity मतलब अमेरिका में एक दिन सुबह उठते ही सबसे पहले कॉफी पियोगे, कॉफी की वैल्यू देखो। टीवी चलाओगे, टीवी के लिए जो रिचार्ज कराते हो उसकी वैल्यू देखो। उसके अलावा जूते आपने खरीदे उसकी वैल्यू देखो, कपड़े आपने खरीदे उसकी वैल्यू देखो, खाना खाया उसकी वैल्यू देखो, फल सब्जियां दाल चावल सब कुछ, ट्रांसपोर्टेशन एवरीथिंग। इंडिया में कितना पैसा लगता है एक महीने में इन चीजों के ऊपर, यूएस में कितना लगता है, आपको पता चलेगा। यूएस डेवलप्ड है, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग ज्यादा है, खर्चा ज्यादा होता है, तो ऑब्वियसली वहां पर ज्यादा उतने पैसे में आप ज्यादा चीजें, अ, ज्यादा खर्चा कर रहे हो, right. You are spending more money technically. India में जितने पैसे में आप खर्चा करते हो उससे ज्यादा यूएस में कर रहे हो। You are spending more money in US for buying the same things. तो मतलब दो देशों में अलग-अलग लेवल ऑफ इनकम है। टेक्निकली अगर आप इस हिसाब से फाइंड करते हो ना, तो इंडिया का परचेजिंग पावर पैरिटी के हिसाब से जीडीपी दुनिया में नंबर थर्ड पे है। We are the third largest economy. Number one कौन है जरा कमेंट बॉक्स में लिखिए, पर हम थर्ड लार्जेस्ट बेसिस पर हैं। और पीपीपी बेटा पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप भी होती है, परचेजिंग पावर पैरिटी भी होती है, ये बात याद रखिएगा, राइट। तो मुद्दे की बात यह है कि हम नंबर थर्ड है। अभी क्या बताया था, नॉमिनल में नंबर फाइव है, पर यहाँ पे नंबर थर्ड है। तो आंखों पे चश्मा चढ़ा तो दिख रहा है कि फाइव फिफ्थ पोजीशन पे आते हैं जीडीपी में, चश्मा उतारा, रियलिटी देखी तो पता चला अरे हम तो नंबर थर्ड है और बहुत जल्दी नंबर टू भी बनेंगे। नंबर वन चाइना के साथ टक्कर होगी, देखते हैं क्या होता है। We can become number one also someday, but it's a very distant future, बहुत साल लगेंगे। तो आपको मैंने मुद्दे की बात बताई कि दो देशों में आप कितने पैसे में क्या-क्या खरीद सकते हो ये देख रहे हो। यूएस में उतने पैसे में कम खरीद पाओगे, यूएस में ज्यादा इनकम चाहिए, ज्यादा खर्चा करना पड़ेगा। तो दो देशों में परचेजिंग पावर पैरिटी का लेवल अलग है ना, क्योंकि दो देशों में महंगाई का लेवल अलग है, इसलिए दो देशों के अंदर एक्सपेंडिचर का लेवल भी अलग होगा। इसी वजह से आपको मैं बता रहा था कि जरा रियलिटी में देखो क्या है फिगर। तो वो रियल एक्सचेंज रेट के माध्यम से जब आप इन्फ्लेशन के साथ एडजस्ट करते हो करेंसी की वैल्यू, पता चलता है। अच्छा, अभी एक बच्चा लिख रहा है सर एक डॉलर की कीमत अगर पांच रुपए हो जाए तो क्या होगा? बेटा उससे हमारी इकॉनमी में जो एक्सपोर्ट्स होते हैं ना वो बर्बाद हो जाएंगे। एक्सपोर्टर्स घर बैठ के बेचारे रोएंगे, उनका सामान कोई इंडिया के बाहर खरीदेगा नहीं, जो एक्सपोर्ट कॉम्पिटिटिवनेस है वो खत्म हो जाएगी। तो हमारे जो लाखों करोड़ों लोग देश के एक्सपोर्ट्स करते हैं ना बाहर, चाहे एग्रीकल्चर हो, चावल हो, गेहूं हो, आम हो, मैंगो हो, इलेक्ट्रॉनिक्स हो, सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री हो, सब लोग बेरोजगार हो जाएंगे और देश की अर्थव्यवस्था तबाह हो जाएगी अगर एक डॉलर पांच रुपए हो गया तो। इंपोर्टर्स की थोड़ी बहुत मौज होगी, बट टेक्निकली कोई हमें उतने कम प्राइस पर बेचेगा ही नहीं सामान। आज एक डॉलर एटी थ्री रुपीज का है और आप फाइव रुपीज कर देंगे तो कोई नहीं हमसे ट्रेड करना चाहेगा, तो हमारा देश बहुत बड़े आर्थिक मंदी में चला जाएगा, जिससे हमारी अर्थव्यवस्था पूरी तरह तबाह हो जाएगी। तो ऐसे हाइपोथेटिकल क्वेश्चंस के आंसर हमें वैसे UPSC के लिए इंपॉर्टेंट नहीं होते, बट आपने पूछा तो मैंने बता दिया क्या होगा। ठीक है जी, मजा आया सुन के? आगे चले, वीडियो लाइक करते रहना please, that is a type of guru dakshina from you, so that this video can reach the maximum number of people. YouTube का एल्गोरिदम ही ऐसे है तो हम क्या कर सकते हैं। Now N E R R E R I have explain. एक करेंसी के मुकाबले आप जब देखते हैं अलग अलग करेंसीज के value, exchange rate value, but मैंने अभी जो सचिन तेंदुलकर का एग्जाम दिया था, एग्जाम्पल दिया था कि सिर्फ एक करेंसी की वैल्यू काहे देख रहे हो, जिससे आपको कभी भी एक करेक्ट इंफॉर्मेशन नहीं मिलेगी। You will have to look at the average. Average देखना जरूरी है। जैसे अब एग्जाम्पल देता हूं, हम डॉलर में तो ट्रेड करते ही करते हैं, राइट। एक डॉलर मान लीजिए एटी थ्री रुपीज का है। हम पाउंड में भी, यूरो में भी, अलग अलग करेंसीज के अंदर भी ट्रेड करते हैं, right. Yuan, yen, Australian dollar, New Zealand का जो है currency, Canadian dollar, apparently we trade with Canada also, right. मान लीजिए इनकी कोई ना कोई वैल्यू है, कोई ना कोई वैल्यू है। मान लीजिए मैं रफली रफ फिगर ले रहा हूँ, ऐसे ही रफ फिगर लिया मैंने, कोई वैल्यू है। तो एक करेंसी में ट्रेड तो करते नहीं, कई सारी करेंसियों में करते हैं। तो आप सिर्फ एक करेंसी की वैल्यू देखकर क्या निकाल लोगे? आपको अलग अलग करेंसीज के साथ हमारा एक्सचेंज रेट फाइंड करना होता है। इसे कहते हैं हम इफेक्टिव एक्सचेंज रेट। ये एक्सचेंज रेट के कॉन्सेप्ट से अलग है, क्योंकि सिर्फ एक करेंसी नहीं, यहाँ पे आप मल्टीपल करेंसीज यूज कर रहे हो। You are measuring the value of your currency against a basket of foreign currencies. ये बात याद रखिएगा। अब बास्केट, बास्केट मतलब कई सारी करेंसीज है ना, तो इसलिए बास्केट बोल दिया, ऑफ फॉरेन करेंसी, जिसके बेसिस पर हमारे देश की करेंसी की वैल्यू मेजर होती है। तो पता चलता है कि डॉलर के मुकाबले कमजोर हुआ तो किसी के मुकाबले स्ट्रांग भी तो हुआ होगा। यस, ऐसा है या नहीं है? तो मुद्दे की बात बस इतनी सी है कि आपने अलग-अलग करेंसीज के कंपैरिजन में हमारी करेंसी की वैल्यू फाइंड करने की कोशिश करी, इसको इफेक्टिव एक्सचेंज रेट कहते हैं। अब यहाँ पर वही नॉमिनल और वही रियल का फिगर लगा सकते हो आप। नॉमिनल एक्सचेंज रेट मतलब जिसमें इन्फ्लेशन इंक्लूडेड है, यथास्थिति एज इट इज जो आप वैल्यू देख रहे हो। रियल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट का मतलब है कि उस नॉमिनल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट में से इन्फ्लेशन का इंपैक्ट हटाओ, आंखों पे जो इन्फ्लेशन का चश्मा चढ़ा है, महंगाई का चश्मा चढ़ा है, उसे हटाओ और रियल में क्या वैल्यू है उसको फाइंड करो। अच्छा, अब एक प्रॉब्लम ये आती है कि क्या हम जितना डॉलर का इस्तेमाल करते हैं उतना ही हम पाउंड या यूरो का इस्तेमाल करते हैं क्या? क्या उतना ही हम येन और युआन का इस्तेमाल करते हैं क्या? क्या उतना ही ऑस्ट्रेलियन डॉलर्स का इस्तेमाल करते हैं, रशियन रूबल का इस्तेमाल करते हैं क्या? अपेरेंटली सबसे ज्यादा हमारा इंटरनेशनल एक्सचेंज में व्यापार डॉलर में होता है, सबसे ज्यादा।
हमारा डॉलर के साथ व्यापार होता है। ये तो आपको बात पता होगा ना, हर चीज में हम डॉलर का इस्तेमाल करते हैं। वर्ल्ड में डॉलराइजेशन बढ़ा है पिछले 40-50 सालों में। अब हालांकि डी डॉलराइजेशन हो रहा है, डॉलर को छोड़कर बाकी करेंसीज को भी इस्तेमाल करने की कोशिश की जा रही है। BRICS, Brazil, Russia, India, China, South Africa तक अपनी करेंसी लाना चाह रहे हैं। तो ये तो सही नहीं होगा ना कि मैं अगर एक ही करेंसी की वैल्यू को ज्यादा वेटेज दे दूं, या ये तो सही नहीं होगा ना कि मैं एक ही करेंसी की वैल्यू को पार्डन मी इक्वल वेटेज दे दूं। इक्वल वेटेज देने से किसी का कोई फायदा नहीं है कि आपने डॉलर को इक्वल मान लिया पाउंड के, पाउंड को इक्वल मान लिया युआन के। हम अलग अलग देशों के साथ करेंसी एक्सचेंज करते हैं, मतलब हमारा जो है 40 अलग अलग करेंसीज के साथ इंटरनेशनल ट्रेड चलता है, जिसमें आपका Angola, Chile, US, Ghana, Iraq, Nepal, Oman, Tanzania, Ukraine, UK, Saudi Arabia, UAE, China, Australia, Canada, ये अलग अलग कंट्रीज आते हैं। एक कंट्री के साथ तो हम सारा ट्रेड करते नहीं, कई सारी अलग अलग कंट्रीज के साथ ट्रेड करते हैं। तो बेस्ट ये रहेगा कि मैं सिर्फ एक करेंसी के साथ वैल्यू ना देखूं, मैं सारी करेंसीज के साथ देखूं और हर करेंसी को कोई ना कोई वेट अप्लाई करूं। वेट मतलब वेटेज मतलब कि मैं अगर आपसे पूछूं आप 24 घंटे दिन में क्या करते हो, आप बोलोगे मैं सोता हूं, मैं खाता हूं, राइट, मैं टीवी देखता हूं, मैं रीलें देखता हूं, थोड़ा बहुत पढ़ाई करता हूं, और फिर आपका थोड़ा बहुत पार्क भी जाता हूँ, दोस्तों वोस्तों से भी मिल लेता हूँ। तो मैं, आप मुझे बता रहे हो कि आप मोटा मोटा छह काम करते हो, sleeping, eating, TV, reeling, study and park. कुछ लोग टिकटॉक भी बनाते होंगे, मत करो, पढ़ लो, ठीक है, ज्यादा जरूरी है। तो छह चीजें आप कर रहे हो, but do you devote same time to everything? No, you sleep for eight hours, आप दो घंटे खाना खाने में लगा देते होगे, आप दो घंटे टीवी देखने में लगा देते होगे, राइट, आप उसके अलावा दो घंटे रील देखने में, छह घंटे पढ़ाई करने में, बाकी टाइम आप ऐसे कहीं ना कहीं बांट के चल रहे हो। You are not spending equal time of on everything. ऐसे ही हम इक्वल, ऐसा नहीं है कि डॉलर में ही सारा ट्रेड कर ले रहे हैं या रुपए में ही सारा ट्रेड कर ले रहे हैं या पाउंड में ही सारा ट्रेड कर ले रहे हैं। हम अलग अलग करेंसीज के अंदर ट्रेड कर रहे हैं, किसी में ज्यादा किसी में कम। ये बात ध्यान रखिएगा, किसी में ज्यादा किसी में कम। तो इसीलिए मेरे लिए जरूरी है कि मैं हर करेंसी के साथ जो ट्रेड कर रहा हूं उसका एग्जैक्ट वेटेज देखूं कि देखिए एक डॉलर की कीमत है 83 रुपया। मैं ज्यादातर इंडिया की करेंसी जो है 45% डॉलर में कन्वर्ट होती है, डॉलर में ट्रेड होता है। फिर एक पाउंड हंड्रेड रुपीज मान लेते हैं, 25% हम पाउंड में ट्रेड करते हैं। फिर यूरो 10%, यूरो 10%, ऐसे ही युआन, ऐसे ही येन, ऐसे ही रियाल, ऐसे ही दिरहम, अलग अलग करेंसीज के अंदर मैं ट्रेड करता हूं, मान लेते हैं सिर्फ चार करेंसी है, तो currency one multiplied by weight plus currency two multiplied by weight plus currency three multiplied by weight plus currency four multiplied by weightage कितना है, plus currency five multiplied by weightage कितना है, और डिवाइड कर दूं, एवरेज निकाल दूं, इनका मीन निकाल दूं, एवरेज निकाल दूं, ठीक है ना, तो मुझे पता चलेगा रियलिटी में मान लेते हैं आती है वैल्यू सेवेंटी, राइट। तो मेरा एन ई ई आर यहां पर सेवेंटी हो गया। जहां पर मैं अगर एक करेंसी के साथ देख रहा था, डॉलर में देख रहा था, वो उसका नॉमिनल एक्सचेंज रेट था, पाउंड में देख रहा था, वो उसका नॉमिनल एक्सचेंज था। मैं इन सबको कंबाइन करके एक वेटेड एवरेज निकाल रहा हूं, एक इंडेक्स निकाल रहा हूं, एक एवरेज निकाल रहा हूं। जैसे मैथ्स में पढ़ते थे ना हम, एक क्लास में दस बच्चे हैं, उनका एवरेज वेट है फिफ्टी, किसी का फिफ्टी फाइव, किसी का फोर्टी फाइव, किसी का थर्टी, किसी का सिक्सटी, एवरेज निकाला है। तो यहां में मैं करेंसीज की वेटेज के हिसाब से एवरेज निकाल रहा हूं। करेंसी की value C one multiply by उसका वेट कितना है, रुपए टर्म्स में निकाल रहा हूं, और फिर मैं उनकी एवरेज फाइंड आउट कर रहा हूं, और फिर पता चल रहा है मेरे को कि पहले मान लेते हैं दो हज़ार पंद्रह सोलह के अंदर अगर ये वेटेज सिक्सटी थी और आज सेवेंटी हो गई, मतलब रुपया वास्तव में इन सारी करेंसीज के साथ अपनी वैल्यू लूज किया है, वीक हुआ है, डेप्रिशिएट किया है, इसीलिए ये खोजा जाता है। बहुत सिंपल है, यस और no. Any doubts you have you can come and ask on Telegram. अभी पढ़ने पे ध्यान लगाओ और सेशन लाइक करते रहो। तो नॉमिनल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट क्या है? नॉमिनल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट एक ऐसा एक्सचेंज रेट है जहां पे you take into account value of different currencies relative to a basket of multiple foreign currencies. हमारे रुपए की वैल्यू अलग अलग करेंसीज के मुकाबले, रिलेटिव वैल्यू है अलग अलग करेंसीज के मुकाबले, अलग अलग फॉरेन करेंसीज के मुकाबले। ये नॉमिनल फिगर है, तो यहां पर आप इन्फ्लेशन का इंपैक्ट नहीं देखते हो, यहां पर आप इन्फ्लेशन का इंपैक्ट नहीं देखते हो, नॉमिनल फिगर है तो। इसके अलावा आपको पता चलता है कि आपकी करेंसी कितनी स्ट्रांग है या कितनी वीक है फॉरेन एक्सचेंज मार्केट में। कैसे पता चलेगा? मान लो पिछले साल मेरा वजन था नब्बे, आज नाइन्टी फाइव हुआ, तो पहले से बड़ा नहीं बढ़ा, पता चला ना मुझे। ऐसे ही पहले अगर वैल्यू थी सिक्सटी और आज सेवेंटी हो गई, तो पता चला कि हमारी करेंसी वीक हुई है या नहीं हुई। अब मैं वीक कैसे कह रहा हूं? अरे बड़ी सिंपल सी बात है। अगर मान लीजिए एक पहले आपका करेंसी जो वेटेड एवरेज निकाला है वैल्यू सिक्सटी थी, मतलब अगर एक रुपए की टॉफी खरीदते थे तो साठ टॉफियां मिल जाती थी, अब सत्तर मिलती है किसी फॉरेनर को, ऐसी डॉलर का जो रेट बढ़ता है ना, एक डॉलर में पहले सत्तर होते थे, आज अस्सी हो गए। तो मान लीजिए कोई डॉलर लेके इंडिया आता है और ऐसे डॉलर देता है और बोलता है गिव मी सम टॉफीज, तो उसको पहले सेवेंटी के हिसाब से सेवेंटी टॉफी मिलती थी, अब उसे एट्टी मिल रही है, क्योंकि एक डॉलर अस्सी रुपए का है, मतलब ज़्यादा टॉफी मिल रही है। यही कॉन्सेप्ट यहाँ पे अप्लाई कर दो तो फॉरेनर को पहले से ज़्यादा चीज़ें मिल रही है, तो हमें पता चलता है हमारी करेंसी वीक हुई है या स्ट्रांग हुई है। जब सत्तर की कोई चीज़ अस्सी की हो गई है मतलब रुपया वीक हुआ, जब वही सत्तर की चीज़ पचास की हो जाएगी मतलब रुपया स्ट्रांग हो रहा है। इस तरीके से आपको पता चलता है, जो मैं पहले बता चुका हूं, पढ़ा चुका हूं, नहीं देखा तो देख लेना। इस तरीके से आपका नॉमिनल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट खोजा जाता है। It helps in assessing a country's international competitiveness based on exchange rate movement. आपके देश के एक्सचेंज रेट पोजीशन के हिसाब से आपकी कंट्री की इंटरनेशनल कॉम्पिटिटिवनेस आपकी कंट्री की करेंसी की कितनी है। यहाँ पे वेटेड एवरेज फाइंड करते हो आप, हमारी करेंसी के मुकाबले फॉरेन करेंसीज की क्या वैल्यू है उनका वेटेड एवरेज फाइंड करते हो, जो कि आपकी करेंसी के इंटरनेशनल मार्केट में परफॉर्मेंस को, कॉम्पिटिटिवनेस की वैल्यू को बताती है। अब ये जो मैंने वैल्यू निकाली थी, इसमें से मैं इन्फ्लेशन का इंपैक्ट अगर हटा दूं कि महंगाई का कितना इंपैक्ट रहा है, महंगाई कितनी रही है, उसको मैं हटा दूं तो फिर क्या होगा? अगर ऐसी सिचुएशन है जहां पे मैंने इन्फ्लेशन को हटा के देखा, रियल चीज देखी, तो उसे रियल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट कहते हैं। सिंपल एज दैट। और वही चीज यहाँ पे लिखी है, real effective exchange rate, effective exchange rate ही देख रहा है, बट नॉमिनल फिगर में नहीं, रियल फिगर में, जहां पे इन्फ्लेशन की वैल्यू को हमने हटा दिया, आपको ज्यादा एक्यूरेट इंफॉर्मेशन मिलती है, रियलिटी पता चलती है कि करेंसी की वास्तविकता में आज कितनी रियल वैल्यू है in terms of purchasing power, जिससे आपको पता चलेगा कि आपकी करेंसी इंटरनेशनल मार्केट में कॉम्पिटिटिव है या नहीं है ट्रू सेंस में। ये कैसे निकालोगे, कैसे फाइंड करोगे? कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स इन्फ्लेशन का एक इंडेक्स होता है। मतलब महंगाई नापने के तो बहुत अलग अलग तरीके हैं ना, फैक्ट्री के लेवल पर जाके देखते हो कि किसी की फैक्ट्री में कोई चीज, ये पेन फैक्ट्री में पेन बनता है, पहले सौ का बनता था, दो सौ का बन रहा है, मतलब उस लेवल पे महंगाई बढ़ी है। ऐसे ही आप होलसेलर जो थोक में ऐसे कई सारे लाखों पेन खरीद के कस्टमरों में बात बेचेगा, होलसेलर के लेवल पे भी देख सकते हो, और एक फाइनल कंज्यूमर के लेवल पे भी देख सकते हो। जो कंज्यूमर के लेवल पे देखा जाता है कि आप पहले कितने का खरीदते थे ये पेन या कोई भी कंज्यूमर प्रोडक्ट, और आज कितने का है। आपने पहले के डेटा से आज को कंपेयर किया, पहले का कोई बेस ईयर सेट करते हो, मान लीजिए 2015-16 हो गया, आपने एक बेस ईयर सेट कर दिया, तब से लेकर अब तक कंपेयर कर रहे हो। तो जब आपने ऐसे कंपेयर किया, आपको पता चला कि तब से लेकर अब तक 50% इन्फ्लेशन बढ़ गया है। तो ये 50% इन्फ्लेशन बढ़ा हुआ, प्राइसेस बढ़े हुए दिख रहे हैं, इसके इंपैक्ट को हटाओ और रियलिटी देखो क्या है। महंगाई बढ़ी, आपका पीछे, उसके पीछे आपका थोड़ी ना कोई गलती थी, महंगाई तो बढ़ गई, कोई बात नहीं। आपको तो ये देखना है कि आपकी करेंसी कितनी कॉम्पिटिटिव है। तो महंगाई तो एक आर्टिफिशियल इंक्रीज दिखा रहा है, उसमें आपकी कोई गलती नहीं है। इंडिया में कम पैसों में भी गुजारा कर लेते हैं लोग, बाहर ज्यादा पैसे लगते हैं गुजारा करने के लिए क्योंकि महंगाई ज्यादा है। इसलिए दोनों देशों की करेंसी की जो वैल्यू है वो रिलेटिव है और इन्फ्लेशन की वैल्यू भी रिलेटिव है, इसलिए इन्फ्लेशन को एडजस्ट करो। इन्फ्लेशन को एडजस्ट किया तो रियर आएगा, और रियर आएगा तो real value, real actually scenario क्या है वो आपको पता चल पाएगा। अब आप समझ चुके हैं नीर क्या होता है, रीर क्या होता है। नीर रीर क्यों निकालते हैं? ये इंडिया की करेंसी की एक्सटर्नल कॉम्पिटिटिवनेस को बढ़ावा देता है, बताता है कितनी है। It indicates what is the external competitiveness. The weighted average of a country's currency about an index or basket of other significant currencies is reer when adjusted with inflation. बस ये आपको याद रखना है, दो करेंसीज की रिलेटिव वैल्यू तो आप अगर देखोगे तो रियल एक्सचेंज रेट होगा, और अगर बास्केट ऑफ करेंसीज की वैल्यू देखोगे, कई सारी करेंसीज हैं, 40 के करीब करेंसीज हैं, पहले 36 होती थी, आज 40 के करीब करेंसी है, तो आप रियर देखते हो, आर ई ई आर, ताकि आपको पता चल सके कि कितनी रिलेटिव वैल्यू है, राइट। मेन करेंसी जो कि रुपया है उसके मुकाबले। अनएडजस्टेड वैल्यू नीर होगा, एडजस्टेड वैल्यू रीर होगा। ये बात मैंने आपके सामने अभी रिपीट करी है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ चुका है नीर और रीर के ऊपर। पहला देखो स्टेटमेंट क्या है, an increase in neer indicates the appreciation of rupiah. नीर मैंने बताया अगर 60 से 70 हो गया, राइट, तो हमारा रुपया एप्रिशिएट हुआ फॉरेन करेंसीज के मुकाबले, फॉरेन करेंसीज के कॉन्टेक्स्ट में। ये UPSC ने अपने सवाल में पूछा हुआ है। तो nominal effective exchange rate which is the unadjusted weighted average rate, जिसमें एक करेंसी, एक कंट्री की करेंसी का एक्सचेंज आप basket of currencies, multiple foreign currencies के मुकाबले देख रहे हो। Nominal exchange rate is the amount of domestic currency needed to purchase foreign currency, right? It measures the value of a currency against a weighted average of several foreign currencies. अगर नीर में इंक्रीज होगा तो मतलब रुपया एप्रिशिएट हुआ है, अगर नीर में आपको देखने मिलेगा इंक्रीज हुआ है तो। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में बना था, वेरी डिफिकल्ट क्वेश्चन। बस अभी आपको याद रखना है कि नीर के अंदर अगर इंक्रीज होता है तो रुपया अप्रिशिएट करता है, रुपया, रुपया बोला मैंने, अप्रिशिएट करता है। अगर नीर के अंदर डिक्रीज होता है तो रुपया डेप्रिशिएट करता है, रुपया डेप्रिशिएट करता है। ये आपके एग्जाम में सवाल पूछा जा सकता है। नीर या रीर में अगर वैल्यू बढ़ती है नीर या रीर की तो एप्रिसिएशन ऑफ रुपया होगा, नीर या रीर की वैल्यू कम होती है बाकी करेंसीज के मुकाबले तो डेप्रिसिएशन ऑफ रुपी होगा। इसको रटना है।
Next, an increase in Reer indicates improvement in trade competitiveness. गलत। अगर डेप्रीसिएशन होगा रीर में, मतलब गिरावट होगी रीर के अंदर, तब ट्रेड कॉम्पिटिटिवनेस सुधरेगी। क्या बताना चाह रहा हूं, करेंसी जब आपकी डेप्रिशिएट होती है तो आपके देश के अंदर ज्यादा लोग आते हैं इन्वेस्ट करने के लिए, मतलब आप कमजोर हो गए हो पहले से, और आपकी कमजोरी फॉरेन इन्वेस्टर्स के लिए फायदे की चीज है, उनको ज्यादा वैल्यू मिल जाती है अपने फॉरेन एक्सचेंज के मुकाबले, इसलिए वो अपने देश के मुकाबले आपके देश में आना चाहते हैं। तो रट लीजिए, नीर हो या रीर हो, जब भी वैल्यू कम होगी या जब भी डेप्रिसिएशन होगा तब तब ट्रेड कॉम्पिटिटिवनेस सुधरेगी उस देश की करेंसी की इंटरनेशनल मार्केट के अंदर। नीर और रीर जब बढ़ेगा, जब करेंसी उनकी एप्रिशिएट होगी, रुपया एप्रिशिएट होगा, तब तक ट्रेड कॉम्पिटिटिवनेस कम होगा। और ये कैसे होता है एप्रिसिएशन डेप्रिसिएशन के केस में? रिक्वेस्ट है, प्रीवियस क्लासेस में कराया है मैंने, ठीक है, ऐसे 50 से ज्यादा लेक्चर हो चुके हैं, देख लेना, जवाब मिल जाएगा। ट्रेड कॉम्पिटिटिवनेस इंपोर्टर्स एक्सपोर्टर्स के लिए कब ज्यादा है कब कम है, ये बात आप याद रख लीजिएगा प्लीज, ये बात याद रख सकते हैं। और इसीलिए ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। फिर से पिछली बार जब आया था लोगों को उतनी समझ नहीं थी, अब I think मेरे इस इनिशिएटिव के बाद आप में वो समझ पैदा हो पाई है कि क्या होता है दोनों का फर्क। एक बार फिर बता दूं, नॉमिनल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट और रियल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट दो इंपॉर्टेंट मेथड है, इकोनॉमिक्स में यूज किए जाते हैं करेंसी के एक्सचेंज रेट को इवेल्युएट करने के लिए। NEER रिफ्लेक्ट करता है weighted average of a country's currency relative to the other currencies without adjusting inflation. ये क्वेश्चन एग्जाम में बन सकता है। REER real effective exchange rate होता है when inflation is adjusted from NEER। क्यों किया जाता है? ताकि ज्यादा एक्यूरेट मेथड मिल सके इंटरनेशनल ट्रेड में कॉम्पिटिटिवनेस कितनी है आपकी करेंसी की, उसको मेजर करने के लिए। अगर रट लो NEER बढ़ेगा मतलब आपका रुपया अप्रिशिएट कर रहा है इंटरनेशनल करेंसीज के एवरेज के मुकाबले, जिसका मतलब है रुपया जरूर मजबूत हो रहा है आपका, पर आपकी मजबूती देखकर सब डर जाएंगे। इस देश में जाके इन्वेस्ट करने का क्या फायदा, हमारी करेंसी के मुकाबले इस देश की करेंसी तो स्ट्रांग हो रही है ना, वीक होती जाते इन्वेस्ट करते ज्यादा रिटर्न मिल पाता, पर ये तो स्ट्रांग हो रहा है, तो इस देश में इन्वेस्टमेंट नहीं आएगी, ट्रेड कॉम्पिटिटिवनेस कम होगा। पर वही नीर या रीर घट जाए तो फिर डेप्रीसिएशन ऑफ रुपया है। आज जैसे डेप्रीसिएशन हो रहा है डॉलर के मुकाबले, तब इन्वेस्टर्स कहेंगे हाँ चलो इस देश में जाने का फायदा है। इनफैक्ट ये एक्सपोर्टर्स को भी फायदा देता है। एक और क्वेश्चन बन सकता है, नीर कम होने पर एक्सपोर्टर्स हैप्पी होते हैं? जी हाँ। इंपोर्टर्स सैड होते हैं? जी हाँ। नीर बढ़ने पर एक्सपोर्टर्स हैप्पी होते हैं? नो, एक्सपोर्टर्स आर सैड। और इंपोर्टर्स हैप्पी होते हैं? जी हाँ। एक्सपोर्टर इंपोर्टर क्या होते हैं ये सब पहले डिस्कस किया गया है, प्लीज जाके फोकस करिएगा। तो सेकंड गलत हो गया, फर्स्ट स्टेटमेंट सही है। थर्ड स्टेटमेंट देखते हैं, increasing trend in domestic inflation relating to inflation in other countries is likely to cause increasing divergence between Neer and Reer. कि आपके देश के मुकाबले दूसरे देश में महंगाई का लेवल अगर बढ़ता जाएगा, महंगाई अगर बढ़ रही है, तो क्या नीर और रीर में भी फर्क बढ़ेगा? बिल्कुल बढ़ेगा, बिल्कुल बढ़ेगा। और ये 1 and 3 are correct. Correct answer इस क्वेश्चन का होगा सी। ये बात ध्यान रखिएगा। और ये जो फर्क बढ़ेगी की बात है ना, इसके लिए मैंने ग्राफ आपके लिए पेश किया है हमारे डेटा का, जो शो कर रहा है कि इंडिया के रीर और नीर की वैल्यू में फ्लक्चुएशन बना रहता है। ये हमारे एक्सचेंज रेट अप टू 2020 की, मेरे को लेटेस्ट नहीं मिला था डेटा, इसलिए मैंने अप टू 2020 मार्च तक का डेटा दिखाया है आपको। अब इस तरीके से आप देख सकते हैं कि एक डाइवर्जेंस बढ़ रहा है, ये देखो। और इसीलिए सवाल पूछा गया था सर इतना डेप्थ में कैसे पढ़ें जाके, आप खुद से नहीं कर पाएंगे तो मैं हूं ना, I will be there to guide you. Study I Q I S के कोर्सेज के माध्यम से आप कंप्लीट प्रिपरेशन कर सकते हैं। मुश्किल से मुश्किल टॉपिक आसान तरीके से समझाए जा सकते हैं, स्पेशली मेरे द्वारा। इकोनॉमिक्स जब मैं आपको पढ़ाऊंगा, I will be there to guide you in every possible way. उसके लिए आपको एडमिशन कैसे लेना होगा, देखिए आप अगर ये क्लास देख रहे हो तो या तो आप 2024 में, या तो 2025 में, या तो 2026 में एग्जाम देना चाहते हो। आप तीनों के लिए हमारा कोर्स अवेलेबल है। हम पिछले 2 साल से लाइव फाउंडेशन बैचेस लेकर आ रहे हैं, हजारों के संख्या में बच्चे हमारे साथ पढ़ रहे थे। हमने अब आपके लिए 2024, 25, 26 के स्टूडेंट्स के मद्देनजर रखते हुए अपने बैचेस के प्राइस चेंज करें और आपको ज्यादा अफोर्डेबल दाम पर कोर्स अवेलेबल कराया। Just now it has changed और इसकी क्लासेस 10 अक्टूबर शाम 6 बजे से शुरू हो रही हैं। आपको इसके लिए क्या करना होगा, अगर आप 2024 की तैयारी कर रहे हो, मतलब आपको कोर्स 1.5 साल के लिए चाहिए, अगले साल आपका प्रीलिम्स और मेंस हो जाएगा, जिसमें आपको live classes, recorded lectures, prelims test series, mains test series, ये सब चाहिए होंगी। और daily answer writing practice programme के साथ आपको करंट अफेयर्स और सीसैट भी कवर करना होगा। तो वो आपके लिए 2024 के लिए कोर्स 24,000 रुपीज का है, सिल्वर पैकेज 1.5 साल का जो है उसके तहत। ये 2024 के लोगों बच्चों के लिए। मुझसे कनेक्ट कर लेना, वसु डॉट कटारा मेरा इंस्टाग्राम प्रोफाइल है, उस पर और जानकारी दे दूंगा। इसमें बुक्स इंक्लूडेड नहीं है, बुक्स आप अलग से ले सकते हैं, मैं बता दूंगा कैसे ऑर्डर करना है। उसके अलावा अगर आप 2025 की तैयारी कर रहे हैं, 2.5 साल की वैलिडिटी वाला कोर्स चाहिए, by which I mean that 2024, के एंड तक, मेंस तक वैलिड रहे, तो वो है आपका ये गोल्ड कोर्स, जिसमें आपको थर्टी थाउजेंड रुपीज में 2025 का live classes, recorded lectures, prelims mains की टेस्ट सीरीज, प्रीलिम्स मेंस का crash course, answer writing practice program और best faculties in the world, right, in not just in India, in the world से पढ़ने का मौका मिलेगा। Vasu live admission discount code ही यूज करना है। प्राइस इसका रहेगा थर्टी थाउजेंड। अगर 2026 की तैयारी कर रहे हो तो थर्टी सिक्स थाउजेंड प्राइस है। Again Vasu live admission discount code use करना है मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए। अन्य जानकारी के लिए, because this is quite complicated, right, आपको अगर कुछ समझ नहीं आ रहा, by chance you want to talk to me, मेरा फोन नंबर अवेलेबल है मेरे टेलीग्राम ग्रुप पर, जिस पे आके आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। How to connect with me, Vasu Katara study I Q मेरा टेलीग्राम ग्रुप है और वसु डॉट कटारा मेरी इंस्टाग्राम प्रोफाइल है, जिस पे आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं और जरूर कनेक्ट होइएगा। शुक्रिया इस सेशन को देखने के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। आप।